दीप मॉर्निंग प्रेशर बढ़ता चला जा रहा है। ऐसा क्या हो गया? कल हम मिनट्स की बात भी कर रहे थे तो क्यों मूड खराब हो गया?
बिल्कुल। कुछ अच्छा निकल कर नहीं आया है। और अब जो हम बात कर रहे हैं लगातार की एक्सपेक्टेशंस जो हैं बाजार की कि शायद और फेड को रेट्स नहीं बढ़ाने पड़े, उसके सामने जो असलियत आ रही है, फेड की तरफ से कमेंट्री आ रही है, डेटा आ रही है, वो दिखा रहा है कि नहीं, आप ये मान लें कि आगे रेट्स और नहीं बढ़ेंगे, ऐसा नहीं, सच नहीं है। तो fed minutes जो आए उसके बाद बाजार का मूड एक्चुअली काफ़ी और आपको ख़राब होते हुए दिखा है। और क्लियरली फेड ने ये कहा है कि देखिए, ना ही Inflation की लड़ाई ख़त्म हुई है और ना ही रेट्स बढ़ाने की प्रक्रिया ख़त्म हुई है। तो ये मान लेना कि Inflation हमारे कंट्रोल में आ गया, काबू में आ गया, ये गलत है। और ये मान लेना कि यहाँ से रेट्स और नहीं बढ़ाने पड़ेंगे, ये भी गलत है। तो दोनों चीज़ें बाज़ार को पसंद नहीं आई हैं। अब क्यों फेड को लग रहा है कि Inflation बढ़ा हुआ है? कई मेंबर्स ने कहा कि आगे Inflation का खतरा बढ़ने का दिख रहा है। तो ऐसा नहीं है कि Inflation यहाँ पर बढ़ गया है और यहाँ से आगे नहीं बढ़ेगा। मेंबर्स को दिख रहा है कि यहाँ से Inflation और आगे बढ़ सकता है। आ, बढ़ते Inflation की वजह से रेट्स और बढ़ाने पड़ सकते हैं, ये क्लियर बात आ रही है। अब कितने रेट्स बढ़ेंगे ये क्लैरिटी नहीं है। कुछ मेंबर्स मान रहे हैं कि शायद एक बार और रेट्स बढ़ने पड़े, बट वो क्लैरिटी अभी तक नहीं आई है। जुलाई की पॉलिसी में भी कुछ मेंबर्स सोच रहे थे कि शायद इस बार वेट करते हैं और देखते हैं कि हमारे रेट हाइक्स का कैसा इम्पैक्ट हो रहा है, बट लगभग सभी सदस्य मान रहे हैं कि ये आखिरी रेट हाइक नहीं है, आगे और ज़रूरत पड़ सकती है। अब वही है कि कब होगा रेट हाइक ये पता नहीं, बट आखिरी रेट हाइक हो चुका है ये मानना गलत है। उन्होंने ये भी कहा कि जो हमारी पॉलिसी का स्टांस है, रुख है, वो रेस्ट्रिक्टिव ही रहना चाहिए। तो हमारा स्टांस रेस्ट्रिक्टिव तब तक बना रहेगा तब जब तक हमें कॉन्फिडेंस नहीं आता कि Inflation कंट्रोल में आ गया है। उन्होंने ये कहा ज़रूर कि यूएस की इकोनॉमी अच्छी दिख रही है। पहले रिसेशन की बात चल रही थी, फिर उसे माइल्ड रिसेशन कर दिया, अब रिसेशन या धीमापन या मंदी की तो बात चल नहीं रही है। बट हाँ, ये ज़रूर हो सकता है कि आर्थिक थोड़ी सुस्ती आते हुए दिखे, थोड़ा धीमापन आते हुए दिखे, थोड़ा अनएम्प्लॉयमेंट या बेरोजगारी आपको बढ़ती हुई दिख सकती है, बट रिसेशन किसी को नहीं दिख रहा है। तो इकोनॉमी के लिहाज से उन्हें भरोसा है कि इकोनॉमी अच्छी है, बट ये सही नहीं है कि रेट्स बढ़ना खत्म हो चुका है और ये सही नहीं है कि Inflation की लड़ाई खत्म हो चुकी है। तो आगे और एक्शन आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं और फेड रेस्ट्रिक्टिव बना रहेगा। ये क्लियर मैसेज कल के मिनट्स में आते हुए दिखा और इसलिए हमने देखा कि मिनट्स के आने के बाद अमेरिकी बाजार फिसले। शुरुआत अच्छी हुई थी, अच्छी तेज़ी के साथ अमेरिकी बाजार आपको दिख रहे थे, लग रहा था कि एक रिबाउंड होगा, बट फिर जब मिनट्स आए उसके बाद देखिए लगातार गिरते रहे। 180 अंक फिसल कर डाउ दिन के निचले स्तर पर बंद हुआ और दिन की ऊंचाई से देखे तो वहां से तो 370 अंक आपको डाउ फिसलते हुए दिखा है। तो परेशानी यहाँ पर बनी। ज़्यादा परेशानी आपने आईटी स्टॉक्स में आती हुई देखी। Nasdaq सवा परसेंट आपको गिरते हुए दिखा है, तो बड़ी गिरावट आपको आईटी स्टॉक्स में आती हुई दिखी। लगातार दूसरे दिन जब एक परसेंट से ज़्यादा की वीकनेस आपने Nasdaq में देखी है।
ब्रॉडर मार्केट्स में भी आपको वीकनेस आती हुई दिखी, एक सवा एक परसेंट रसल नीचे था, थोड़ा इनका विक्स भी ऊपर जाते हुए दिखा है और बॉन्ड यील्ड ये भी अब और ज़्यादा एडजस्ट हो रही है। 4.3 परसेंट पर अमेरिका की 10 साल की बॉन्ड यील्ड आपको जाते हुए दिख रही है। तो परेशानी अक्रॉस द बोर्ड कल अमेरिकी बाजारों में आती हुई दिखी है। थोड़ा स्टॉक स्पेसिफिक एक्शन जरूर था, सेमीकंडक्टर शेयर्स में थोड़ी भारी गिरावट थी। Banking Index लगातार दूसरे दिन अमेरिका में कल एक परसेंट लुढ़का है। दिग्गज बैंक्स पर प्रेशर आया था, बैंक ऑफ अमेरिका सबसे ज़्यादा नीचे था करीब सवा दो परसेंट। नतीजों के दम पर टारगेट जो उनकी एक बड़ी रिटेल कंपनी है इसके नंबर्स आए थे, नंबर्स तो ठीक ठाक थे बट जो इन्वेंट्री मैनेजमेंट है आगे को लेकर और आगे के आउटलुक को लेकर बाजार को अच्छे लगे ये नंबर्स, इसलिए कल शेयर तीन परसेंट उछला है। आज एक और रिटेल दिग्गज वॉलमार्ट इसके नंबर्स आने हैं तो वहां पर भी बाजार की नजर बनी रहेगी। यूरोप में कल थोड़ा मिला जुला कारोबार था, अमेरिका जितना खराब नहीं था। इनफैक्ट कुछ यूरोपियन मार्केट्स तो कल पॉजिटिव ही क्लोज हुए। करेंसी और कमोडिटी बाजार पर आते हैं तो थैंक गॉड हमारा रुपया कल बंद था, बट वैसे आज बड़ा इंपैक्ट आ सकता है क्योंकि डॉलर इंडेक्स अब दो महीने की ऊंचाई पर आपको आते हुए दिख रहा है और ये बाकी करेंसीज और बाकी कमोडिटीज पर प्रेशर डाल रहा है। सोना और चांदी पर आप देख रहे हैं लगातार दबाव कायम है। कल कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स के नीचे आपको आते हुए दिखा, सोना अब आपको उन्नीस सौ डॉलर के नीचे दिख रहा है। साथ ही हम देख रहे हैं कच्चे तेल में लगातार गिरावट आ रही है पिछले कुछ दिनों से, चौरासी के नीचे आपको ब्रेंट आते हुए दिख रहा है। बेस मेटल्स और एग्री कमोडिटीज में भी आपको सुस्त कारोबार होते हुए दिखा है। तो इंपैक्ट है ज़रूर fed minutes का और इक्विटी मार्केट्स के लिए तो कमेंट्री बिल्कुल भी अच्छी नहीं रही है।